नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। Welcome to this vedio. तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले SARS disease के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने cholera disease के बारे बारे में पढ़ा था, उसके सिम्टम्स देखे थे, उसको कैसे क्योर किया जाता है और वो किस वजह से होता है, किस बैक्टीरिया या वायरस की वजह से होता है, उसको हमने देख लिया था पिछले वीडियो में। अगर वीडियो नहीं देखा तो जाके आप प्लेलिस्ट के अंदर देख सकते हो। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। तो इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे SARS disease के अंदर, उसके किसके वजह से होता है, इसके सिम्टम्स क्या है और इसे कैसे क्योर किया जाता है। बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसे समझने वाले। सब्जेक्ट कौन सा है हमारे पास, social and preventive pharmacy, जो कि B pharmacy 8 सेमेस्टर के अंदर है। हमारा यूनिट सेकंड शुरू है। ओके, तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। तो देख लिए फर्स्ट इसका इंट्रोडक्शन का पार्ट देख लेते हैं SARS के बारे में। तो SARS की फुल फॉर्म क्या होती है, severe acute respiratory syndrome. Okay, severe acute respiratory syndrome. तो देख लीजिए यहाँ पर is a respiratory disease in which human in which sorry in human which is caused by the SARS corona virus. Okay, C O V. तो ये किस वजह से होता है, जो कोरोना वायरस होता है फ्रेंड्स, तो कोरोना वायरस की वजह से हमें सार हो सकता है, सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम हो सकता है। ओके, तो आपको पता होगा फ्रेंड्स 2019, 2020, 2021 आपको पता ही होगा कि इन 2-3 सालों में कोरोना वायरस कैसे स्प्रेड हो चुका था पूरा, पूरे इंडिया के अंदर या फिर पूरे वर्ल्ड के अंदर, आप सबको पता है। तो उसको कौन सा वायरस रिस्पॉन्सिबल था, तो ये कोरोना वायरस जो है तो कोरोना वायरस रिस्पॉन्सिबल था। ओके, तो देख लीजिए नेक्स्ट यहाँ पर between November 2022 and July 2023 an outbreak of SARS in Hong Kong nearly become a pandemic. Okay, 2002 में और 2003 में जो ये SARS disease था तो हांगकांग में आ गया था friends, with 8422 cases and 960 deaths. Okay, तो यहाँ पर देख लीजिए eight hundred forty sorry eight thousand four hundred twenty two cases वहाँ पे थी हांगकांग के अंदर एंड 916 जो है तो डेथ वहाँ पे पीपल हो गया था, पीपल की डेथ वहाँ पे हो चुकी थी फ्रेंड्स। और, अ, बाद में देख लीजिए within the weeks SARS spread Hong Kong to infected individual in 37 countries in early 2023। Okay, दो वीक के अंदर मतलब 1 या 2 वीक के अंदर जो कोरोना वायरस था फ्रेंड्स वो 37 कंट्रीज के अंदर वहां पे स्प्रेड हो चुका था 2023 के अंदर। ओके, तो ये सब सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम के बारे में था। इसके अंदर आपको याद क्या रखना है कि ये किस वजह से होता है, तो कोरोना वायरस जो है तो कोरोना वायरस की वजह से यहाँ पे SARS disease जो है तो यहाँ पे कोरोना वायरस की वजह से होता है। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे कि उसके सिम्टम्स क्या क्या है।
ओके, SARS के सिम्टम्स क्या है, सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम के सिम्टम्स क्या क्या है वो देख लीजिए यहाँ पर। इसके सेवियर सिम्टम्स देख लीजिए, हाई फीवर आ सकता है यहाँ पे, निमोनिया हो सकता है या फिर किडनी फेल भी वहाँ पे हो सकती है। कॉमन सिम्टम्स देख लीजिए, फीवर है, cough develop after two to, two to seven days, अब ब्रीदिंग में डिफिकल्टीज आ सकती है, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इश्यूज हो सकते हैं, डायरिया हो सकता है, ओके, और जनरल बॉडी एक् भी यहाँ पे हो सकता है, जनरल बॉडी एक् भी हो सकता है। अभी ट्रांसमिशन कैसे होता है बॉडी के अंदर वो देख लीजिए। कफ और sneezing for the infected person और टचिंग कॉन्टामिनेटेड ऑब्जेक्ट। जो पर्सन जिसे कोरोना वायरस मतलब SARS disease है, वो अगर किसी के सामने स्नीजिंग करता है या फिर कफ करता है इन्फेक्टेड पर्सन किसी नॉर्मल पर्सन के सामने, तो उस नॉर्मल पर्सन को वहाँ पे हो सकता है। और अगर हमने उसे टच कर दिया, जो इन्फेक्टेड पर्सन है, इन्फेक्टेड पर्सन को अगर हमने जो नॉर्मल पर्सन है, नॉर्मल पर्सन ने टच कर दिया तो उनको भी यहाँ पे SARS disease हो सकता है। तो ये कॉमन सिम्टम्स थे फ्रेंड्स, ओके, याद रख लीजिए इस कॉमन सिम्टम्स को। नेक्स्ट आप इसकी ट्रीटमेंट देख लीजिए, ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हो आप। तो फर्स्ट ट्रीटमेंट है ट्रैकियल इंट्यूबेशन। अब ट्रैकियल इंट्यूबेशन क्या होता है वो देख लीजिए यहाँ पर। Inserting a tube into the wind pipe through the mouth और nose to keep the airway open. तो हम क्या करेंगे, उसके अंदर एक विंड पाइप, विंड पाइप जो है फ्रेंड्स, सॉरी एक ट्यूब जो है, तो ट्यूब वहाँ पे इंट्रोड्यूस, इंसर्ट करेंगे विंड पाइप के अंदर। किसके लिए, किस, किसके लिए कि जो भी उसके एयरवेज है तो एयरवेज वहाँ पे ओपन हो जाए। उसे सांस लेने में अगर दिक्कत हो रही है तो दिक्कत होने की वजह से हम उसके अंदर एक ट्यूब इंसर्ट करेंगे थ्रू द ट्रैकिया। इंसर्ट करने के बाद उस जो एयरवेज है तो एयरवेज वहाँ पे ओपन हो जाएंगे, ओके, और उसे ब्रीदिंग, ब्रीदिंग भी अच्छे से कर पाएगा, जो पर्सन है वो पर्सन वहाँ पे ब्रीदिंग भी अच्छे से कर पाएगा। इसी को हम ट्रैकियल इंट्यूबेशन कहते हैं, ओके। आपको इसके सिम्टम्स पता होगा कि डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, ब्रीदिंग के अंदर डिफिकल्टी भी आ सकती है, तो हम उसके लिए ट्रैकियल इंक्यूबेशन वहाँ पे करेंगे। नेक्स्ट ट्रीटमेंट देख लीजिए, एयरवे मैनेजमेंट। अब एयरवे मैनेजमेंट के अंदर देख लीजिए, clearing a block airway of food, foreign object, fluid and others obstruction, top priority in emergency situation. तो हम क्या करेंगे, उसकी जो अगर जो एयरवे के अंदर कुछ फूड या फिर फॉरेन पार्टिकल अगर कुछ वहाँ पे होंगे तो उसे हम क्लीन करके लेंगे, कारण क्योंकि उन्हें जो ब्रीदिंग के लिए डिफिकल्टी ना हो इसलिए, ओके। नेक्स्ट देख लीजिए मैकेनिकल वेंटिलेशन। मैकेनिकल वेंटिलेशन के अंदर using a machine to move air in and out of the lung when a person can not breathe on their own. अगर पर्सन को ब्रीदिंग के लिए डिफिकल्टीज हो रही है तो वहाँ पे हम एक मशीन लगाएंगे कि जो उसके अंदर जो ऑक्सीजन होगा तो वहाँ पे इन और आउट हो जाएगा उसके लंग्स के अंदर, ओके। तो ये मैकेनिकल वेंटिलेशन हो गया। अब ऑक्सीजन थेरेपी, ऑक्सीजन थेरेपी के अंदर क्या होता है देख लीजिए, providing extra oxygen to the lungs of people with breathing problems.
अगर किसी को ब्रीदिंग के लिए प्रॉब्लम्स है तो उन्हें एक्स्ट्रा ऑक्सीजन वहाँ पे हम लगाएंगे ऑक्सीजन थेरेपी के अंदर। ओके फ्रेंड्स, तो ये था उसके ट्रीटमेंट के बारे में। चार या पांच ट्रीटमेंट होगी, और भी ट्रीटमेंट है फ्रेंड, लेकिन चार या पांच आपको याद रखनी है। मेडिसिन भी वहाँ पे हम उसे दे सकते हैं। ओके, आई होप फ्रेंड आप सबको vedio पसंद आया होगा। अगर vedio के अंदर कुछ डाउट या प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिलहाल इस vedio के अंदर इतना है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट vedio में। Thank you so much.